हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल चान्नीज लाइबस्टेल में दोस्तों आज मैं आपके लिए सूजी की पापड की रेसिपी लेके आई हूँ तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं सूजी के पापड बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक कटोरी सूजी और जिस कटोरी से मैंने सूजी लिया है उसी कटोरी से नापकर आठ कटोरी पानी डालेंगे कड़ाही में तो मैंने यहाँ पर कड़ा ही गरम करने के लिए रख दिया है और अब मैं इसमें 8 कटोरी पानी डालूंगे तो मैंने 8 कटोरी पानी डाल दिया है इसमें अब मैं इसमें थोड़ा सा तिल डालूंगी दो तीन भून के करें अब मैं इसमें नमक डालूंगी नमक थोड़ा कम ही डालेंगे पापड में नमक थोड़ा कम ही होता है अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए जीरा डालूंगी अब मैं इसमें सूजी डालूगी अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे लगतार चलाते रहेंगे नहीं तो ये चिपब जाएगा इस तरीके से हम इसे 15 मिनट तक कंटे रहेंगे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं लगबक 7-8 मिनट हो चुके हैं मुझे इसे पकाते हुए अब इसमें उबाल आने लगा है तो बस अब 2-3 मिनट इसे हम और पकाएंगे तो दोस्तो अब ये फिल्टन रेडी है पापड बढ़ने के लिए तो हम गैस बंद कर देते हैं और इसे 5 मिनट के लिए इसे ही छोड़ देंगे फिर हम इसका पापड बनाएंगे तो दोस्तो मैंने यहां पे एक लास्टिक सीट ले लिया है इसके उपर में पापड बनाऊंगी इसे मैंने ओयल से ग्रीस में ही किया है इसके उपर में डाइरेक्ट ही पापड बनाऊंगी तो इस तरीके से एक एक कल्ची लेंगे और सीट के उपर डालेंगे इस तरीके से इसे राउंड पेट देंगे इस तरीके से हम पापड़ों को बना लेंगे तो इस तरीके से मैंने सारे पापड़ बना लिये हैं अभी ने धूप में सुखने देते 3-4 गंटे के लिए फिर इसे एक बार पलट देंगे ताकि ये दोनों तरब से सूख जाए दोस्तों ये देखिए हमारा सूजी का पापड़ बिल्कुल अब तयार है ये अच्छी तरीके से सूख गए है ये देखिए कितना अच्छा बना है तो चलिए हम अभी से तल के दिखाते हैं दोस्तों ये है पापड़ हमारा देखिए कितना क्रिस्पी बना है आप इसे जरूर ट्राइ कीजेगे ये बहुत खाने में टेस्टी होता है तो दोस्तों ये थी मेरी सूजी की पापड़ की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजेगा और अगर आप मेरे चैनल में नए है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कीजीगा तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई